नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चांदनी और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया। इन दिनों bhojpuri industry में तमाम तरह की फिल्में, गाने और एल्बम आते हैं, जैसा कि आप जानते ही हैं। इन दिनों bhojpuri industry से लेकर तमाम तरह की खबरें भी आ रही हैं। जी हाँ, इन दिनों कुछ ऐसी खबरें हैं जो कि आए दिन ट्रेंडिंग में बनी रहती हैं और साथ ही साथ लोग उन खबरों पर बड़ी ही बारीकी से अपनी नजरें बनाए रखते हैं। बता दें आपको कि जहां 2018 के आखिरी, आखिरी हफ्ता चल रहा है 2018 का, तो वहीं 2019 के स्वागत का लोगों को बेसब्री से इंतजार है। जहां आम लोग इस खास आने वाले साल की त-, स्वागत की तैयारी में जुटे हैं, तो वहीं सुपरस्टार्स और स्टार्स भी अपने, अ, तरीके से इस नए साल का स्वागत करने की तैयारी कर रहे हैं। बता दें आपको कि इन दिनों तमाम तरह की फिल्में, गाने और एल्बम सोशल मीडिया पर आ रहे हैं जो कि bhojpuri industry से जुड़े हुए हैं। जहां कई सारे सुपरस्टार्स के कई सारे एल्बम आ रहे हैं, तो वही कई फिल्मों का आगाज भी किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि 2019 में ये सारी फिल्में आपको देखने को मिलेंगी। हालांकि ये तो पता, तभी पता चलेगा जब 2019 में हम पहुंचेंगे और 2019 में ये फिल्में रिलीज होंगी। लेकिन कई सारी ऐसी फिल्में हैं जो कि 2019 में रिलीज होने को है। वहीं अगर बात करें गानों की, तो बता दें कि अभी से ही, अ, 2018 के अंत में कितने सारे गाने, अ, आने लगे हैं और लोग इन गानों को पसंद करने लगे हैं। और अगर बात की जाए सुपरस्टार्स की, तो बता दें आपको कि भोजपुरी के जो तमाम सुपरस्टार्स हैं वो हमेशा ही किसी ना किसी बात को लेकर चर्चे में बने रहते हैं। भोजपुरिया दर्शक ही नहीं बल्कि बॉलीवुड, हॉलीवुड और भी तमाम तरह के दुनिया भर के लोग भोजपुरी के कई स्टार्स को जानते हैं, जिसमें से पवन सिंह, खेसारी लाल यादव और निरहुआ, ये तीनों तो काफी ज्यादा चर्चे में रहते हैं। जहां लोग भोजपुरी के दर्शक इन्हें अपना भैया बताते हैं, तो वहीं दुनिया में ये तीनों ही भोजपुरी के सुपरस्टार्स के नाम से जाने जाते हैं। और आज इस खास प्रोग्राम ट्रेंडिंग भोजपुरी में मैं आप सभी के सामने लेकर आई हूँ कुछ ऐसी ही खास खबरें जो कि इन दिनों काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में हैं और साथ ही साथ इन दिनों लोगों को काफी ज्यादा पसंद भी आ रही हैं और साथ ही साथ लोगों की नजरें इन खास खबरों पर काफी ज्यादा बारीकी से बनी हुई हैं। बता दें आपको कि अगर पहली खबर पर हम नजर डालें तो पहली खबर पवन सिंह से जुड़ी हुई है। जी हाँ, भोजपुरी के पावर स्टार कहे जाते हैं पवन सिंह और पवन सिंह से जुड़ी आ रही है एक खास खबर। बता दें आपको कि punjabi singer guru randhawa जो कि अपने कई गानों से लोगों के दिलों पर राज करते हैं। आपने कई गाने सुने होंगे, तेनू सूट सूट करदा और पटोला और भी तमाम तरह के गाने जो कि वो गाते हैं और लोग उनके गानों पर थिरकते नजर आते हैं, लेकिन वो थिरकते हैं पवन सिंह के गाने पर। जी हाँ, उन्होंने ये इस बात का खुलासा किया। अगर उनसे जब एक इंटरव्यू के दौरान एक वीडियो सामने आई हमारे पास, जिसमें वो कह, उनसे जब पूछा गया कि कोई ऐसा गाना बताइए जिसे सुनने के बाद आप नाचने के लिए मजबूर हो जाते हैं, तो उन्होंने साफ बोला कि पवन सिंह का गाना तू लगावेलू जब लिपस्टिक, हीलेला आरा डिस्ट्रिक्ट, जिला टॉप लागेलू, लॉलीपॉप लागेलू। ये गाना उन्हें इतना ज़्यादा पसंद आया कि ये इस गाने पर वो जब भी ये गाना बजता है थिरकने को मजबूर हो जाते हैं। तो चलिए दिखाते हैं आपको इस खास रिपोर्ट में कि guru randhawa ने पवन सिंह के बारे में और क्या कुछ बातें मीडिया से की और साथ ही साथ इस गाने को लेकर उन्होंने क्या कुछ कहा।
इन दिनों भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह अपनी बातों को लेकर कई बार चर्चे में रहते हैं, तो वहीं हाल ही में उनसे जुड़ी एक खास वीडियो सामने आई है। दरअसल ये वीडियो है punjabi singer guru randhawa की, जो कि पंजाबी में एक से एक गाने दे चुके हैं और साथ ही साथ बॉलीवुड में भी उनके कई गाने सुनने को मिलते हैं। तो वहीं हाल ही में जो वीडियो सामने आया है उसमें उनसे सवाल पूछा जाता है कि कोई ऐसा गाना जिसे सुनकर आप नाचने के लिए मजबूर हो जाते हैं, तो उन्होंने छूटते ही शुरू किया गाना तू लगावेलू जब लिपस्टिक हिले लारा डिस्ट्रिक्ट, यानी कि पवन सिंह का लॉलीपॉप गाना। और इसी के साथ वो आगे कहते हैं कि पवन भाई का यह गाना मुझे काफी पसंद है, इसे सुनते ही जमकर नाचने का मन करने लगता है। और साथ ही उन्होंने पवन सिंह की काफी तारीफें भी की। वहीं बता दें कि इन दिनों पवन सिंह सिर्फ bhojpuri industry ही नहीं बल्कि अपनी गायकी और एक्टिंग के बल पर देश विदेश में भी लोगों के दिलों पर राज कर रहे हैं। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि guru randhawa पवन सिंह की तारीफें करते नहीं थक रहे, तारीफों के पुल पे पुल बांधे जा रहे हैं। तो वहीं अगर अगली खबर की बात की जाए तो अगली खबर भी ऐसे ही एक सुपरस्टार से जुड़ी हुई है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ खेसारी लाल यादव की। बता दूं आपको कि खेसारी लाल यादव यहाँ, यहाँ इन दिनों जहाँ भोजपुरी में फिल्में लेकर आ रहे हैं, कई गाने लेकर आ रहे हैं, एल्बम लेकर आ रहे हैं, तो उनकी दरिया दिली के चर्चे भी गली गली में शोर, शोर करते हैं, गूंजते हैं। बता दें आपको कि इन दिनों खेसारी लाल यादव अपनी कई फिल्मों को लेकर चर्चे में हैं। वहीं एक, एक बात आपको बता दें कि हाल ही में खेसारी लाल यादव की आने वाली फिल्म बलम जी लव you का एक गाना आया है और इस गाने के बोल हैं अढ़ाई बजे, जिसमें आपको खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी का जबरदस्त रोमांस देखने को मिल रहा है।
और इस रोमांस, इस रोमांटिक गाने में इन दोनों का ज़बरदस्त डांस अलग ही तड़का बिखेरता नज़र आ रहा है। वही बता दें आपको कि काजल राघवानी और खेसारी लाल यादव की जोड़ी को इंडस्ट्री में खासा पसंद किया जाता है। और अगर बात की जाए इस गाने की तो इस गाने को अब तक डेढ़ लाख से ऊपर व्यूज़ मिल चुके हैं और दो लाख के आसपास पहुँचने वाला है ये गाना। और साथ ही साथ लोगों ने अपने कमेंट्स के ज़रिए इस पर ढेर सारे प्यार भी बरसाया है। तो दोस्तों चलो दिखाते हैं आपको कि क्या कुछ खास खबरें इस गाने को लेकर आ रही हैं और क्या रिपोर्ट है इस गाने को लेकर।
इन दिनों bhojpuri industry में तमाम तरह की फ़िल्में और एल्बम आते हैं, लेकिन हाल ही में भोजपुरी में अगर किसी एक्टर की बात इन दिनों काफ़ी चर्चे में रहती है तो वो हैं खेसारी लाल यादव। बता दें कि इन दिनों खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी की जोड़ी को काफ़ी पसंद किया जाता है और हाल ही में उनकी आने वाली फ़िल्म बलम जी लव you का एक गाना सामने आया है, जिसके बोल हैं, अढ़ाई बजे दहिया खोजेला लड़ाई। बता दें आपको कि इसमें खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी का ज़बरदस्त रोमांस देखने को मिल रहा है और साथ ही दोनों काफ़ी ज़बरदस्त डांस भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं बता दें कि खेसारी काजल की ये फ़िल्म 2019 में देखने को मिलेगी। वहीं इन दिनों काजल खेसारी अपनी फ़िल्म कुली नंबर वन की शूटिंग में बिज़ी हैं। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने देखा कि ये गाना लोगों को कितना पसंद आ रहा है और लोग इस गाने को देखकर खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी की जोड़ी के लिए तारीफों के पुल बांधते नहीं थक रहे। और साथ ही साथ ये गाना इन दिनों काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में बना हुआ है। तो वहीं अगर बात की जाए अगली खबर की जो कि इन दिनों ट्रेंडिंग में है, तो बता दें आपको कि ये भी जो खबरें हैं वो है खेसारी लाल यादव को लेके। ये जो खास खबर है इसे सुनकर शायद आपको काफी ज्यादा अच्छा लगे अगर आप खेसारी लाल यादव के फैन हैं तो। बता दें कि अभी साल 2018 खत्म नहीं हुआ है, साल 2018 में भी खेसारी लाल यादव अपने हिट गानों और एल्बम से लोगों को एंटरटेन कर रहे हैं। तो वहीं 2019 के लिए उनका फिल्मी पैकेज पूरी तरह से तैयार है, जो कि आने वाले टाइम में आपको ढेर सारा मनोरंजन भी देने वाला है। बता दें आपको कि खेसारी लाल यादव इन दिनों कई फिल्मों की शूटिंग में जोरों शोरों से लगे हुए हैं और लोग उनके हर एक फिल्म का काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो बता दें कि हाल ही में उनकी सारी फिल्मों की लिस्ट आई है जो कि आपको 2019 में देखने को मिलने वाली है। बता दें दोस्तों आपको कि इतनी सारी इतनी सारी फिल्में हैं कि आप थक जाएँगे, लेकिन ये जो फिल्में हैं ये खत्म नहीं होंगी। बता दें कि 15 के आसपास फिल्मों की लिस्ट आई है जो कि 2019 में आने की बात सामने आ रही है। तो चलिए दिखाते हैं आपको इस खास रिपोर्ट में कि कौन-कौन सी फिल्में खेसारी लाल यादव की आपको 2019 में देखने को मिल सकती हैं।
इन दिनों bhojpuri industry में अगर किसी का नाम चल रहा है तो वो है खेसारी लाल यादव, जो कि इन दिनों अपनी कई फिल्मों को लेकर चर्चे में रहे हैं। जहां 2018 में उन्होंने फैंस को ढेर सारा मनोरंजन दिया अपने फिल्मों, एल्बम और गानों के जरिए, तो वहीं 2019 के लिए भी उनकी सारी फिल्मों के लिस्ट सामने आ गई है। बता दें आपको कि उनकी फिल्मों में शामिल हैं मेरी जंग मेरा फैसला, राजा हिंदुस्तानी, कुली नंबर वन, सैया अरब गईलेना, बबुआ बवाली, ड्राइवर सैया, बागी, खेसारी सात सौ छियासी, बलमुआ तोहरे से प्यार हो गईल, तेरी मेहरबानियां, कभी खुशी कभी गम, रफ्तार, बादल और अग्निपथ। ऐसी कई फिल्में आने वाली हैं जो कि 2019 में आपके लिए भरपूर मनोरंजन लेकर आएंगी। लेकिन अब ये देखना भी काफी मजेदार होगा कि ये जो लिस्ट आई है हमारे सामने, ये सारी फिल्में 2019 में ही आती हैं या फिर इसके लिए और भी आगे वेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
तो दोस्तों ये थी ट्रेंडिंग में भोजपुरी ट्रेंडिंग की खबरें जो कि इन दिनों काफ़ी ज़्यादा चर्चे में है और लोगों की नज़रें इन खास खबरों पर काफ़ी बारीकी से बनी हुई हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, लेकिन अगली बार अगले प्रोग्राम में मैं फिर से हाजिर होंगी कुछ ऐसी ही खास खबरें लेकर जो कि इन दिनों ट्रेंडिंग में है और bhojpuri industry के दर्शक और फैंस उन्हें देखना चाहते हैं और उन पर बड़ी ही बारीकी से नजरें बनाए हुए हैं। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया।